नमस्कार सर मेरा नाम राजू है यहाँ पर कुछ कोश्चन पुछा गया है कॉमेंट सेक्षिन में कह रहे हैं कि 25 साल के डिर्वेशन है निपॉनी स्मॉल केप में 30,000, कुवांट में 30,000, केंडर रिवोकों में 30,000, इसमॉल केप में, मोतिलाल उस्वाल मीट केप में 10,000, और 20,000 प्रमंद का और इसमें जोड़ना चाता हूँ, तो कैसा रहेगा पॉर्टफोलियो, यहाँ पर 25 साल के लिए इंविश्टेट रहना चाते हैं, तो यहाँ देखते हैं कि एक लागर पर मंद कह रहे हैं कि करेंगे 80 जर करी रहे हैं, 20 जर्पय और करना चाते हैं, HDFC स्मॉल केप, ICC स्मॉल केप में जोड़ सकते हैं, 10-10 जर्पया, यह HDFC फ्लेक्सी केप, ICC मल्टी केप, काफी पूराना मुचलफट हैं, इसमें आप फर्दर जोड़ सकते हैं, आपके पास ज्यादा रिस्क लेने का कैपि पहले से काफी पैसा है, अच्छा कासा इंकम हो रहा है, तो आप स्मॉल केप में जोड़ सकते हैं, थोड़ा सा सेव चलना चाते हैं, तो HDFC फ्लेक्सी केप, ICC मल्टी केप को जोड़ सकते हैं, यहां पे इसको देखते हैं, कि एक लाग रुपे पर मन्त करते हैं, तो आगे बनता है, 25 साल जो आपने डियोशन बताया है, पर यदि इतना रिटन ना मिले, अगर हम 12 परशन के रेट से कैलकुलेट करें, तो जमा तीन कोड़ होगा, पैसा बनेगा 18 करोर, 790 लाग, और यही पैसा अगर सेफ सेफर जगा, 7 परशन के रेट से मिले, तो यह पैसा 8 करोर 14 लाग बनता है, तो 12 से 13, 14, 15 के बीच आप कैलकुलेट केजिए, मुचल फंड में जो फंड अपने सेलेक्ट किया है, इजली एचीव हो जाएगा, आगे कोश्चन बरते हैं, कोश्चन नमर टू है, मेरे नहीं रहने पे मुचल फंड कहा जाएगा, मैं जब उपर चला गय तो नमनी को चला जाएगा, या बैंक में आ जाएगा, क्या होगा, आप अगर मचमच फंड लेते हैं, आपके जाने के बाद, वही मचमच फंड नमनी के नम पे आ जाएगा, वो ट्रांसपर हो जाएगा, सेम फंड, जो मचमच फंड यहाँ पे है, वो नमनी के नम पे ट्र जैसे है वय से रह सके हैं, वो कैस में न निकाल पाए, इस तरह से उनका क्वेस्टन है कि मुचलपन कंटीनू रहे, एक वार जब यहां पे टांस्फर हो गया, अब निकामर्जी है कि वो continue करे या उस पेसे को निकाल ले यहाँ पर whole soul मालिक वही हो गये तो यहाँ पर मैं एक चीज बताना चाहूंगा कि नोमनी जब आप बनाते हैं तो joint नोमनी मत मनाईए दिक्कत होता है अलग-अलग करके रखी वो ज्यादा अच्छा है मालीजी आपके वास दो लाप गये एक लाप में एक अलग नोमनी दूसरे लाप में एक अलग नोमनी यहाँ पर यह गलती होता है कि दो भाई है जोएंट नोमनी बना दिया 50% इनको 50% इनको घर में भी ऐसे कर दिया एक घर ह जोएंट लिये दोनों के नाम पर नोमनी है होता यह है कि जब आप चले जाएंगे और हम चले जाएंगे और एक भाई कनाडा चला गया और एक भाई यहीं रहा गया अब वो घर जो है 10, 20, 30 सल के बाद जर जर हो गया यह कहते हैं कि इनको बना लेते हैं बटवारा करके बन पैसा लगा के ऐसे कैसे बना दे वो आएंगे तो वो हग जताएंगे अगर मन मुटाओ हो गया है तो यहां पर हमेशा एक चीज पहले से सेपरेट करके रहे हैं जो जिसका है उसको अलग लग सेपरेट करके रखेंगे हम समाज में देख रहे हैं कि पैसा बहुत था जमीन बहुत है पर कोई सुख बहुत नहीं कर पा रहा है चोटा चोटा विवात के गारन ठीक उसी तरह मुच्वल फंड में भी एक जिकली बताग रखेंगे यह पैसा इनका यह पैसा इनका यह पैसा इनका मोखिक बतागे नहीं को भी करके रखिए इसका नहीं यह इसका नहीं से अलग लग करके रहिए अभी जो है आप ही उनर हैं मुचल पंड के उनर अभी हमी है हमारे जाने के बाद नोमनी यह है नोमनी यह है अलग लग फोली में कोर को नोमनी है वो डिसाइड करके रखिए अगला कोमेंट्स है कि राजु भीया अगर 15 साल तक 15 जार परमंद करते है और 15 साल के बाद एक कोर्ड हो भी जाए तो 7% inflation के चक्कर में 50 लाग वेल्यू रहा जाएगा वो गलत बोल रहे हैं calculate करके दिखते हैं यहां पर कह रहे हैं कि महंगाई यह है 15 जर परमंद कर रहे है 15 साल के बाद एक कोर्ड हो गया तो उसका वेल्यू क्या होगा वो तो ब पुरा हो गया यह जो है उसका वेल्यू 36 लाग हो गया आप कहेंगे कि कैसे जाने यह जादू कैसे हुआ कोई जादू नहीं इस टारेसी डॉट में जाएंगे यहां पर गोलं के क्लकुलिटर में गोल के क्लोड करेंगे यहां पर आपने लिखा 36 लाग पहले 30.000.00 लिखें मिले अगर मिले उपर नीचे चेंज करके देखिए क्या होता है तो उस 36 लाग का जो आज का परजेंट वेल्यू है उस समय का लगबग एक कोड हो जाता है और इसके लिए पैसा जमा कतना कर रहे हैं 15,127 रुपिया मतलब लगबग 15,000 पर मंत किया तो एक कोड पे पूरा हुआ 15% के रेट से और यदि 7% का इंफलेशन रहा तो इसका परजेंट वेल्यू 36 लाग रुपिया होता है इसको चेंज करेंगे मालने जिए कि 5% का इंफलेशन हुआ तो आज का जो परजेंट वेल्यू मैं आज खरीद रहें उस समय निन्यान वे अलाका खरीदेंगे तो इस तरह से करके इंफलेशन काउंट करेंगे आप कहेंगे कि वेल्यू इतना कम हो जाता है मैं कहता हूँ कि कहीं भी करेंगे यह तो 15% के रेट से कैलकुलेट किया था अगर 8% के रेट से बैंक कोश्ट आपिस में रहेगा तो कितना विल्यू होगा जाहिर सा बात है कि वो कम होगा जो 15% के रेट से मिल रहा था 8% के रेट से कम होगा लेकिन 8% के रेट से अगर इंफेश्ट करते रहे तो 28,000 पर मंद जमा करना पड़ेगा जो चीज 15,000 से एचीव हो रहा था उसके लिए अगर 8% पर रहें तो 8,000 पर परमन देना पड़ेगा तो इस तरह से खुद से कल्कुलेट करना है अगले question पर जाते हैं कि long term के लिए sector fund अच्छा रहेगा क्या 12 साल के लिए time है अब sector fund के बारे मैं पोच रहे हैं मैं हमेशा बोलता हूँ कि sector fund से बचना चाहिए इसको दूसरे उदारे में समझते हैं कि एक बार अगर साधी कर लिया ना दो दूसरों से बचना चाहिए ट्राइ करना चाहिए नहीं बच पाए कोई बात नहीं उसी तरह sector fund से बचना चाहिए बहुत ज़्यादा पैसा आपके पास इधर लगा दिया उधर लगा चलेगा लेकिन ज़्यादा पैसा नहीं है तो मैं कहूंगा sector fund से बचिए अब आपको बोलूँगा आप पूचेंगे क्यों बचें उसके लिए लॉजिक है यहाँ पर मैं आपको निपॉन इंडिया small cap का एक portfolio दिखाता हूँ 172 stock है इसमें निपॉन इंडिया small cap में अभी इस 172 stock में जो sector आप बात कर रहे हैं क्या उस sector का stock fund manager ने नहीं खरीदा होगा यह तो हो गया निपॉन इंडिया का और यह है SVI small cap का आप करते हैं कि यह sector अच्छा लग रहा है आपको अच्छा लग रहा है रिटर अच्छा लग रहा है और उसमें कुछ stock होगा और fund manager को अगर लग रहा है कि वह stock अच्छा करेगा तो क्या वह small cap में खरीद के नहीं रखेंगे ऐसा हो ही नहीं सकता है कि fund manager को लगे कि यह fund तो fund manager small cap में technology fund लेके रख लेगे small cap का तो मतलग भी हो गया ना एकदम diversified जहां लगाना है लगाएंगे technology हो इंफ्रा हो ओटो हो पावर हो कुछ भी हो यहां पर तो कोई बंदा नहीं है हमने बोला small cap जो छोटा-छोटा company होगा सब खरीदेंगे तो sector से कोई मतलग नहीं है यहां जो मर्जी है वो खरीदते रहेंगे तो इस तरह से करके आपको sector से बचना है sector का एक time होता है एक time में चला फिर कभी नहीं चलेगा फिर चला कभी नहीं चलेगा तो उससे अच्छा है कि full diversified mutual fund जो है वो small cap उसमें लगाते रही है अब यहां होना भी चाहिए एक घमंड सब दे दिया कोई भी वेक्ति ना जो पढ़ाई करते हैं कुछ बनना चाहते हैं चार साल पांस साल मेहनत करके कुछ पाते हैं तो पाने के बाद उसको घमंड आ जाएगा अगर तो आ गया काम से लेकिन उसको घमंड नहीं बोलेंगे अगर कोई जाने के बाद घमंड आ गया तो सारा निगटीव एनरजी उसके अंदर समा जाएगा यहां पर मैं आपको एक कहानी सुनाता हूँ बुद्ध जी महात्मा बुद्ध जी जहां भी जाते थे एक जंगल में बसेरा करते थे उसको जैतवन बोलते हैं उनका एक सिस्य था वो अनंद अपने गाउं के निकट ही बसेरा करने जा रहे थे दस अजार विक्चू के साथ उस गाउं में वो बसेरा करने जा रहे थे तो जो भी जंगल में जाते थे उसको जैतवन बोलते थे सभी लोग गाउं के मिलने आए आनंद की बहन को भी मिलने आना था पर वो पूरे सरीर फफोला हो गया था, एक skin disease हो गया था, जब बुलाने के बाद आई, तो कपले ढख के आई, तो आनद उनके भाई ने कहा, पागल हो गी क्या, एक तो तुम आई नहीं, और जब आई हो तो कपले ढख के आई हो, फिर भाई ने कहा, कि मुझे पूरे सरीर में फफो कुद काम करना है दस जार विक्चों को रहने के लिए उनको काम करना था उनका नाम रुख्मनी था भहन का तो पहली बार भाई ने कुछ कहा उन्होंने का भाई जी बन जाएगा दस साल बारत साल के बाद भाई मिलने आये और उनको कुछ काम दिया तो काफी स्वाभी मानी थी वो उनके सारे अपने कंगन सोने को बेच दिया और इतना रम गई काम करने में दो मैने तक लगातार काम करते रही इतना काम में रम गई कि उस बिमारी को भूली गई और 90% वो कि ये रोग जो तुम्हें हुआ था वो क्यों हुआ था तो रुकमनी ने कहा नहीं भनते मुझे नहीं पता है तो बुद्ध जी ने कहा तुम काफी रूपवदी थी सुन्दर थी और बाद बाद पर क्रोध करती थी गुस्सा करती थी तुम्हारे सामने कोई भी तुम से कम सुन्दर का आ जाए तो उसका तिरस्कार करती थी यह जो क्रोध गुस्ता घमण है ना यह उर्जा कंवर्ट होके बिमारी में चला गया और पूरे सरीर में तुम्हें बिमारी ने घेर लिया हम लोगों ने फिजिक्स में यह पड़ा है कि इनर्जी जो है करोना आया वह सारे बिमारी का उर्जा करोना के उर्जा में ट्रांसफर हो गया अभी तुम्हारे पास 10% फिर भी बिमारी बचा हुआ है वो बिमारी इसलिए बचावा है कि तुम्हारे भाई ने ये बताया कि विक्चुओं के लिए काम करो वो करोना तुम्हारे भाई के तरफ से आया लेकिन तुम्हारे सिल्फ से आता बिना भाई के बताए सिल्फ तुमारे अंदर से आता कि हमें विक्चुओं के लिए काम करना है तो तुम 100% ठीक हो जाते ही और कहते हैं कि वारतालाब करते करते वो पूरी तरह से ठीक हो गई अब यहाँ पर पैसे की बात करते हैं तैसा आने के बाद अगर इस तरह का बिमारी आ जाए ना गमंड का, क्रोध का, गुस्सा का तो इससे बड़ा मुर्पता कुछ नहीं होगा यहाँ पे फैननसेग फ्रीडम बानने के बाद एक वर्ड मुझे बड़ा पसंद है अरिहंत को प्राप्त हो जाना महावीर जी का ईक शंटेंस है अरिहंत को प्राप हो जाना उसका क्या मतलब है जिसके सारे सत्त्र समाप्त हो गए उसको अरिहंत बोलते हैं और हमारा सत्त्र कौन है पता है कौन है ये हमारे सत्त्र ये पाँच है लोग, क्रोध, मोग, काम, आहिंकार इतना मेहनत करने के बाद, सब कुछ पाने के बाद, हासिल करने के बाद, ये बिमारी पकड़ ले, तो फिर सब समाप्त हो गया, इसका कोई सार नहीं है, वीडियो अच्छा लगे, तो What's Up University में दोस्तों भी इसे जरूर सेर करें, यूट्यूब पे देख रहे हैं, तो लाइक इसे जरूर करें, Thank you so much.